बागेश्वर धाम में हिंदू राष्ट को लेकर बीजेपी के सांसद मनोज तिवारी का सुरदरवार तो आपने देख लिया लेकिन बागेश्वर धाम में और भी बहुत कुछ है जो न्यूज 24 आपको इस खास पेशकस में दिखा रहा है कैसे 125 कन्याओं का विवा हो रहा है और उन बिवाव में कैसे महंगे, सोफा, पलंग, टीवी, रेफ्रिजरेटर, कूलर, बहुत सारे दहेज या गिरहस्थी के सामान दिये जा रहा है महा शिवरात्री के मौके पर बागेश्वर धाम में होने बाले 121 निर्धन ललकियों की साधी की तैयारिया जोरो पर है दिये जाने के तैयारिया शुरू हो चुकी है, देखिए ये तस्मीर है, ये ब्रिफकेस आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इसके अलाबा यहाँ पर देखिए कि ये बोद्रेज है, तकरीबन 40-42 ऐसे लिस्ट है जिसकी सुची है, जो गिरहस्ती के लिए दिये जाने बा और इंतजार हो रहा है कि जब 18 फरवरी को जब शिवरात्री के मौके पर यहाँ पर चीजे होगी तो उसे ये गिरहस्ती में दिये जाएंगे, ये देखिए LED की टीवी है इसमें, 32 इंच का टीवी भी, निर्धन जो गरीब लड़किया है, जो दमपत्य जोले में उनको ये दिया जाएगा और ये देखिए ये प्रेस है, ये प्रेस है, आप देखिए यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल इदर आपको देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल है, और इसके अलाबा ये देखिए, यहाँ पे आपको गैस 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 चुला है, दागे पूरा केंट सेट का लगा हुगा कर बागी आइटम अपना वहां पूरा लगा हुगा है पहुचा चुक्या कि यह कीचेंट हो गया यह आपको ला दिख रहा है यहां पर देखिए कि उनके साजो सामान का जो तयार है यह देखिए यह तौलिया यहां पर है यह स्रिंगार बॉक्स है यह साड़ी है और यहां पर और भी और देखिए उसको लेकर वकादा सब तरह की पैकिंग की जा रही है यहां पर और बहुत सारी महिलाएं भी यहां पर बहुत सामान प्रेक होना है और लिस्ट में गरीब करन्याओं के लिए अपने एक मेकब बॉक्स दिया उसमें चूणियां है और जो किट में सारा शामान होता है जैसे की साबुन बगेरा क्रीम लिपिश्टिक बगेरा और फॉंडेशन बगेरा यह सारी चीजे रखी गई है यह है शाधियां करन्या सामान है तयारियां यहां पर चल रही यहां पर आप देखे की किचन से जुड़ा हुआ सामान है यह यह लग अलग रखी गई है जो एकीस एक सो एकीस लोग का चुनाओं किया गया है उसमें तीन तरह की कैटगरी है नीज 24 आपको बता रहा है एक हैसी कटगरी है जिनके माता पिता नहीं है उनको पहले प्रारिट दी गई तक्रीबन साड़े 500 अरजी आई थी 121 कन्याओं को जिसमें से चुना गया है जो नया परिवार है दूसरे नंबर पर जिनके माता या पिता दोनों में से कोई एक नहीं है उनको चुना गया इस साधी के लिए और तीसरा जिनकी आर्थिक हैसियत बहुत खराब थी आसिनडन लोगों को यहां पर लगाया था यह 121 लड़कियों कि जो साधी हो रही है माराज उसमें आप लोगों ने प्रयारीटित है लेकिन हम 125 करने जा रहे हैं 125 करने जा रहे हैं कारण था कि दो चार चार ऐसे करने आए पतर साधी थी कि उनके हाँ पर कुछ भी नहीं था करने के लिए उनकी दू-दू-दू तीन तीन बच्चियां थे संकल्प लिए था हमाँ पास लगभग 500 फॉर्म आए थे फिर हम नों के पास एक बड़ी समस्य आगे कि इनका चैन कैसे कि लिए उनको हम पहली प्राथ्मिक्ता देंगे इनके पिता नहीं हम उनको दूसरी प्राथ्मिक्ता देंगे हमारे यहां से कमेटी बनाई की थी जो जा लोगों ने चैन किया है और बच्चियों को सारी चीजें घर ग्रहस्ती की सारी चीजें इसमें संबले थे चाहे वो फ्रीजों चाहे वो इतना समान कहां रखेंगे देखिए जब यह करा रहा है तो घर भी बनवा देगा बाला जी क्रपा होगी उनका घर भी बन जाएगा जब इतना सब कुछ बाला जी की क्रपा से होगा तो निश्चित तोर से उनका घर भी बन जाएगा तो यह तैयारिया है और यहां पे 18 फरवरी महाश्यवरात्री का वक्त है और उस दिन यहां एक बड़ा भब्य आयोजन है विवाह का जिसमें मद्य परदेश के मुख्यमं लड़का पक्षका लड़की पक्षका वो भी हम आपको दिखाएंगे अब हमारे साथ बने रहे हैं कुछ और तस्वीरों के साथ आपको और भी रूबरू कराते हैं